अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to another video. क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, बुरी नज़र से बचा के रखे, आमीन सुम्मा आमीन। काफ़ी दिनों से जो है ना मुझे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आती है कि दानिश भाई मोटरसाइकिल जो बाइक का जो लाइसेंस है उसका क्या प्रोसीजर है, इसके बारे में एक वीडियो बना के बता दें। आ, बाइक का लाइसेंस भी इतना ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे जितना कि गाड़ी का लाइसेंस है। तो इस वीडियो में मैं तमाम डिटेल देने वाला हूँ, इस वीडियो को लास्ट तक देखना है आप लोगों ने, ठीक है। सीन ये चल रहा है कि आ, बाइक का लाइसेंस जो है ना, अगर तो आप फर्स्ट अटैम्प्ट में निकालते हैं, पहली बारी में निकालते हैं, तो पाँच हज़ार दरम का अपने दिमाग में आप बना के रखें माइंड, ठीक है। पाँच हज़ार दरम इंडिया के स्टेट होगा एक लाख रुपए, पाकिस्तान के तकरीबन दो लाख सवा दो लाख रुपए हो गए, ठीक है। ये, ये पाँच हज़ार दरम दो ढाई सौ कम दो ढाई सौ ज़्यादा ऐसे होते हैं, डिपेंड करता है स्कूल के ऊपर कि आप कौन से स्कूल से जो है ना आ, लाइसेंस ले रहे हैं, ठीक है। तो मैंने मोर और लेस एक लमसम एक, एक ऐसा अमाउंट बताया जो आपके माइंड में होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। लाइसेंस लेने के लिए ना सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले यहाँ के फ़ाइल खुलानी पड़ेगी अपनी मर्ज़ी का। कोई भी स्कूल आप यहाँ से देख लें। यहाँ पे कौन सा स्कूल होता है ड्राइविंग स्कूल, जैसे गलादारी है, जैसे दुबई ड्राइविंग है, जैसे एमिरेट्स ड्राइविंग इंस्टीट्यूट है, जैसे बिल्हासा है, बेशुमार है, ठीक है। तो कहीं भी अपनी मर्ज़ी में जाके जाके देख के वहाँ पे आप वहाँ से वो कर सकते हैं। मोर और लेस जो प्रोसीजर होता है वो सेम ही होता है। पाँच हज़ार का जो है ना माइंड बना के रखें। अच्छा, सीन ये है कि इसमें जो है ना सबसे पहले आपकी फ़ाइल खुलती है, आई टेस्टिंग होती है। फ़ाइल खुलते टाइम जो है ना टोटल आप ये समझ लें सात आठ सौ दरम लिए जाते हैं। अच्छा, उसके बाद आपकी आई टेस्टिंग होने के बाद जो है ना आपकी जो है थ्योरी थ्योरी क्लासेस होती है। थ्योरी क्लासेस जो होती है ना बेसिकली वो आठ आठ घंटे का सेशन होता है, जो कि पहली जो क्लास होती है ना वो आप ये समझ लें कि इंस्टीट्यूट के अंदर ही होती है जो आपका स्कूल है। इसके अलावा जो है आप बाकी क्लासेस ऑनलाइन भी ले सकते हैं, ठीक है। अच्छा, आठ क्लासेस लेने के बाद आपने जो थ्योरी में सीखा होता है, थ्योरी में बेसिकली होता है क्या, टोटल चालीस चालीस फोर्टी फोर्टी टू क्वेश्चंस होते हैं जिसके अंदर वो आपको बताते हैं रोड साइंस वगैरह, रोड नॉलेज देते हैं आपको, सिग्नल पे कैसे रोकना है, लेन कैसे चेंज कर, करनी है एंड ऑल that. ये सारी मतलब थ्योरी जिस तरीके से होती है, ठीक है। चालीस बयालीस क्वेश्चन देने के बाद आपका होता है टेस्ट, वो आप जैसे पास करते हैं ना, उसके बाद जो है ना आपकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग शुरू होती है। प्रैक्टिकल ट्रेनिंग जो है ना या तो पंद्रह घंटे की आपकी क्लासेस होंगी या आठ घंटे की, ठीक है। अच्छा, पंद्रह घंटे की उन लोगों की होंगी जिन लोगों का लाइसेंस उनके कंट्री में नहीं बना। मिसाल के तौर पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये, अगर आप इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल कहीं से भी आ रहा है और आपका मोटरसाइकिल का आपके पास जो है ना लाइसेंस मौजूद है, तो आप वो यहाँ पे लेके आ सकते हैं। लेकिन आपको अपने कंट्री के, जैसे इंडिया से कोई आ रहा है, पाकिस्तान से, तो वो अपने कंट्री के कॉन्सुलेट से वो लेटर वहाँ से अटैच करवा के लेके आएगा कि मेरे पास ये वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस मौजूद है बाइक का, ठीक है। अच्छा, तो उस बेस के ऊपर ना आपको पंद्रह क्लासेस लेने नहीं पड़ेंगी, आपको सिर्फ और सिर्फ आठ क्लासेस लेनी पड़ेंगी। और उसके बाद जो है ना आप, आप आपके जो रोड पे आप आठ क्लासेस लेने के बाद आप जो आपकी कच्ची ट्राई होती है। एक एडवाइस आप लोगों को देना चाहूँगा, बेहतर ये कि लेटर लेना लेना चाहो ले लो, लेकिन क्लासेस पूरी पंद्रह ही लो, क्योंकि यहाँ पर रोड पे बहुत सारी चीज़ें जो ना आप लोगों को टाइम टू टाइम सीखनी पड़ती हैं। तो थोड़ा पैसा बचाने के चक्कर में जो है ना आ, ये काम मत करना। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। सीन ये है कि जैसे कि आपकी अब मिसाल के तौर पे चलो पंद्रह क्लासेस आपने ले ली, उसके बाद आपकी यहाँ पे होती है कच्ची ट्राई, ठीक है। कच्ची ट्राई होने के बाद जो असेसमेंट ले रहा होता है ना, जो कच्ची ट्राई लेता है आपकी, वो आपको देखता है कि आप इस काबिल हैं या नहीं है। अगर आप इस काबिल होते हैं तो फिर वो आपको जो है ना फाइनल रोड ट्राई के ऊपर भेज देता है, ठीक है। फाइनल यानी जो मुदीर, ये समझ लें जो अरबी लोकल लेता है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जो है ना जब अगर आप पास हो जाते हैं तो आपको लाइसेंस मिल जाता है। अच्छा, ये सारी चीज़ें हैं। और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इसमें जो क्लासेस होती है ना, जैसे कि रोड पे प्रैक्टिकल है, वो समझ लें एक क्लास जो होती है ना वो तकरीबन सौ दरम एक सौ दस दरम की एक क्लास होती है। अब आप हिसाब लगा लें, कैलकुलेशन मैंने लमसम बताया। बहुत सारे स्कूल जो है ना यहाँ पे क्या कर रहे हैं, एक लमसम पैकेज बना के दे रहे हैं। ये मैं आपको रेगुलर पैकेज की बात बता रहा हूँ, जो नॉर्मल हम और आप जैसे हमारे जैसे नॉर्मल आम बंदे जो है ना वो लेंगे, ठीक है, पाँच हज़ार के दरम के अंदर, पाँच हज़ार दरम के अंदर अंदर। अच्छा, इसके अलावा जो है अब मिसाल के तौर पर अब जो लोग नॉर्मल डेज़ में नहीं कर पाते हैं, उनकी प्रायोरिटीज़ होती है, वो शिफ्ट में लेंगे, ये एक क्लास जो है इस टाइम पे लेंगे, दूसरी क्लास दूसरे टाइम पे लेंगे, या फिर कुछ लोग फ्राइडे को लेने ले, लेते हैं, तो वो उन्होंने पैकेजेस को नाम दे दिए, सिल्वर पैकेज और फिर स्पेशल पैकेज, वो फिर ऑब्वियसली कॉस्टिंग बढ़ के छः हज़ार, साढ़े छः हज़ार, सात हज़ार दरम तक भी जा रही है, तो depending on the this things, तो ये वाला मामला इसके अंदर है। अच्छा, अभी क्या सिनारियो चल रहा है लाइसेंस के अंदर जो है ना, अच्छा विजिट वीज़े के ऊपर आप लाइसेंस नहीं ले सकते, आपके पास एम्प्लॉयमेंट होना, जॉब वीज़ा होना बहुत ज़रूरी है। ये रिक्वायरमेंट जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सिर्फ दुबई के वीज़े की बता रहा हूँ, अजमान हो, शारजा हो, अबू धाबी हो, रासुल खैमा, इन सब की अलग होती हैं, थोड़ी डिफरेंट होती हैं, ठीक है। अच्छा, डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए होते हैं इसके लिए? आ, आ, आपका visa, passport, Emirates ID, photographs वगैरह चाहिए होती हैं, और आई टेस्टिंग अगर आप बाहर से करा के आ रहे हैं तो ठीक है, अगर नहीं आ रहे तो वहीं इंस्टीट्यूट के अंदर ही हो जाता है, ठीक है। ये पॉइंट्स जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अब बात करते हैं इसकी मार्केट क्या है। जब से कोविड आया ना तो ये समझ लें इसकी जॉब्स बहुत ज़्यादा हैं बाइक डिलीवरी की, ठीक है ना, डिलीवरी बॉय की बहुत ज़्यादा, नॉर्मल ढाई हज़ार तीन हज़ार दरम की जॉब्स यहाँ पे चल रही हैं नॉर्मली, ठीक है ना। तो ये कुछ मामला थे इसके। और दूसरी चीज़ ये कि लोग कुछ लोग पूछते हैं कि ये इंडिया का पाकिस्तान का जो लाइसेंस है दानिश में हम इंडिया में चला, पाकिस्तान में, दुबई में चला सकते हैं? नहीं चला सकते भाई। अच्छा, इसके अलावा वो तकरीबन चालीस बयालीस कंट्रीज़ हैं जैसे यूके, यूएस, कनाडा वगैरह जो है उनका लाइसेंस हम यहाँ पे चला सकते हैं परमिट लेने के बाद वो भी। अच्छा, इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है ना, आ, बाइक डिलीवरी वाले को ज़्यादा प्रेफरेंस करते हैं यार यहाँ पे अभी डिलीवरी के लिए, क्योंकि पार्किंग का इशू नहीं है और ये सारी चीज़ें जो है ना। लेकिन आप लोगों ने इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखना है। यहाँ पे आइए, जो चार पांच बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं वहाँ पे जाके विज़िट कीजिए। पाँच हज़ार दरम एटलीस्ट आपके माइंड में होना चाहिए। ये तमाम बातें मुझे आप लोगों को बतानी थी। होपफुली की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी। इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।